सो हेलो दोस्तों, लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि पैट्रिक की बॉडी और वो बोट वहां पर से गायब हो चुके होते हैं। अब आगे वो सब टेंडी से पूछते हैं कि क्या पैट्रिक को उसने सच में मरा हुआ देखा था जब तुम उसे लेकर आए थे? तो वो उन्हें बताता है कि उसने उसे अच्छे से चेक करा था, वो मर चुका था। और तभी कैरोल को वहां पर पड़े हुए खून के धब्बे दिखाई देते हैं जो कि बीच की तरफ जा रहे होते हैं। और वो सब उस बीच पर आते हैं और वो समझ जाते हैं कि पैट्रिक वहां से भाग चुका है बोट की हेल्प से। पर टेंडी उन सबको दिलासा देता है कि पैट्रिक अब उन्हें ढूंढने नहीं आएगा, जिस पर लुइस उन्हें बताता है कि पैट्रिक एक बहुत गंदा इंसान था और वो बिल्ली का खाना भी खाया करता था। और नेक्स्ट सीन में दिखता है कि टेंडी ने बहुत सारे सेफ्टी अलार्म्स लगाए हुए हैं और वो ये सारी चीज़ें टॉड को दिखा रहा होता है। और तभी वो कैरोल को भी वहाँ बुलाता है और वो दोनों टॉड के सामने ही अपना कार्यक्रम शुरू कर देते हैं। और दूसरी तरफ दिखता है मेलिसा ने एक बंकर की तरह कुछ बनाया होता है और वो लुइस को उसके बारे में बता रही होती है। और तभी वहाँ पर एरिका भी आ जाती है और उसके बनाए हुए बंकर की तारीफ करती है। तभी नेक्स्ट सीन में दिखता है सभी लोग डिनर कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर टेंडी भी आ जाता है। टेंडी को इस लुक में देखकर सभी लोग डर जाते हैं, वो समझते हैं कि वो पैट्रिक है। टेंडी उन सबको बताता है क्योंकि अब पैट्रिक जिंदा है तो वो कभी भी उनको मारने के लिए आ सकता है, तो वो हर रात उन सभी को सेल्फ डिफेंस के लिए कुछ ट्रेनिंग देगा, जिस पर लुइस उसकी बात पर हाँ मिलाता है और टेंडी लुइस के ऊपर हमला करने को कहता है जो कि एक टेस्ट होता है। पर जैसे ही लुइस उस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है तो वो उसे इलेक्ट्रिक शॉक वाली गन से लुइस को झटका दे देता है और इस झटके से लुइस एकदम अकड़ जाता है और वो सब भाषण दे के टेंडी वहां से चला जाता है। तभी दिखता है कि कैरोल ने टेंडी के लिए एक अजीब सा सूट बनाया होता है जिस पर टेंडी उसे थैंक्स बोलता है और वो बातें कर ही रहे होते हैं। तभी फिशिंग अलार्म बज जाते हैं जिस पर सभी लोगों को लगता है कि पैट्रिक आ गया है, तो वो उसे मारने के लिए उस अलार्म के पास जाते हैं। पर जैसे वो एरिका को देखते हैं वहां पर तो सभी लोग डर जाते हैं। और उसके बाद दिखता है कि कैरोल सभी को कुछ ट्रेनिंग दे रही होती है जिसमें वो बताती है कि अगर कोई भी खतरा आसपास होगा तो वो लोगों को कैसे इकट्ठा करेंगे, जिस पर मेलिसा कैरोल से कहती है कि अगर कोई आया तो वो उसे कुल्हाड़ी से मार देगी और वो कुल्हाड़ी निकाल कर वापस वहीं पे लगा देती है, जिसे देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं। और दूसरे सीन में दिखता है टेंडी लुइस को बीच पर लेकर आया है और अपनी चिकनी चुपड़ी बातें बता रहा होता है और दूर खड़े टॉड, एरिका और कैरोल भी ये सब देख रहे होते हैं। और लास्ट में टेंडी उससे उसका दोस्त बनने को कहता है तो लुइस उसकी फ्रेंडशिप को एक्सेप्ट कर लेता है, जिसे देखकर सभी लोग खुश हो जाते हैं। पर तभी वहां पर मेलिसा आ जाती है और उन्हें खेलने से रोकने की कोशिश करती है। तभी दिखता है जहां पर बॉल गिरी होती है वो जगह पर ब्लास्ट हो जाता है, जिस पर मेलिसा उन सभी को बताती है कि उसने पूरे बीच पर लैंड माइंस बिछा रखी है ताकि कोई भी बाहरी इंसान वहां ना आ सके। तभी लुइस कहता है कि ये जगह लैंड माइन से भरी हुई है और वो पागल इंसान पैट्रिक भी इस जगह को जानता है, तो हमें यहाँ पर नहीं रहना चाहिए। जिस पर टेंडी उसका रिप्लाई करते हुए कहता है कि तुम्हें तो सिर्फ यहाँ पे पाँच दिन ही हुए हैं, हम सभी यहाँ पर बहुत पहले से हैं और साथ हंसे हैं और साथ रोए हैं क्योंकि ये हमारा घर है और घर से कभी भागा नहीं जाता। और रात के टाइम दिखता है कि वो सभी लोग डिनर कर रहे होते हैं और डिनर के बाद सभी सोने चले जाते हैं। पर तभी उन लोगों को गोलियां चलने की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे सुनकर सभी लोग उठ जाते हैं और डर जाते हैं। पर लुइस उन सबको बताता है कि ये पैट्रिक नहीं है बल्कि मेलिसा है जो कि लैंडमाइंस को डिस्ट्रॉय कर रही है। और अब इतनी सारी परेशानी के बाद सब लुइस की बात पर एग्री कर जाते हैं कि उन्हें इस जगह को अब छोड़ देना चाहिए और लुइस टैंडी को भी ये बात समझा देता है। और दूसरे सीन में दिखता है सभी लोग अपनी अपनी चीज़ों को एक बार लास्ट गुड बाय कह रहे होते हैं और वो सब वहाँ से अपनी अपनी कार में चलने लगते हैं और बहुत देर चलने के बाद वो एक जगह पर रुकते हैं क्योंकि लुइस की कार में कुछ प्रॉब्लम हो गई है। तभी टैंडी वहाँ पर आता है और कार को चेक करने लगता है, पर उसे उस प्रॉब्लम का पता नहीं लगता। और दूसरी तरफ दिखता है टॉड गेल से कुछ बहस कर रहा होता है, जिस पर गेल उसे वहीं पर छोड़कर चली जाती है। और नेक्स्ट सीन में दिखता है कैरोल सभी को बनाया हुआ अपना ब्रिज दिखा रही होती है, जिसपे से गेल एक बीन उठाकर खा लेती है और कैरोल उसे बताती है कि वो एक पेट्रोलियम का बना हुआ प्रोडक्ट है। तभी दिखता है मेलिसा अजीब तरीके से कुछ खा रही होती है, जिस पर टॉड कहता है कि उसे बहुत स्ट्रेस है इसलिए वो ऐसी हरकतें कर रही है, जिस पर लुइस भी उससे सहमत होता है और लुइस टैंडी को अपने लवर के बारे में बताता है और वो उसे ये भी बताता है कि वो गे है, जिस पर टैंडी उसकी प्रशंसा करता है और बताता है कि सैन फ्रांसिस्को एकदम परफेक्ट जगह है जो कि होमोसेक्सुअल लोगों के लिए है। और उसके बाद वो दोबारा से अपने सफर में निकल जाता है। रास्ते में टैंडी कैरोल को बताता है कि लुइस उसका पहला गे फ्रेंड है और तभी दिखता है कि वो सैन फ्रांसिस्को आ चुके हैं और उन्हें दिखता है कि सैन फ्रांसिस्को शहर बिल्कुल नष्ट हो चुका है। और टैंडी उन सबको दिलासा देते हुए कहता है कि जगह हमें चूज नहीं करती बल्कि हम जगह को चूज करते हैं। और वो ये कहकर दोबारा से वहां से चलने लगते हैं। और रास्ते में चलते हुए टैंडी लुइस को अपनी बातों से बोर कर रहा होता है और दूसरी तरफ दिखता है कैरोल और एरिका एक एसी फुल करने के ऊपर झगड़ रहे होते हैं। एंड में एरिका एसी को फुल कर देती है, जिसकी वजह से उनकी कार का इंजन खराब हो जाता है। और अब दिखता है टैंडी को छोड़कर सभी टॉड की कार में बैठे हैं, पर जैसे ही वो कार स्टार्ट करते हैं तो उसकी कार स्टार्ट नहीं होती और मजबूरन उन सभी को टैंडी के साथ ही बस में बैठना पड़ता है। पूरे रास्ते टैंडी उन सभी को अपना बकवास गाना सुनाते हुए लाता है, जिसे सुनकर सभी लोग अपने कान बंद करने लगते हैं। और तभी दिखता है बस का फ्यूल टैंक भी लो हो चुका है और बस वहीं पर रुक जाती है। और अब मजबूरन उन सभी को पैदल ही ट्रेवल करना पड़ता है और थोड़ी दूर चलने के बाद उन्हें पास में एक दुकान दिखाई देती है और वो सभी लोग उस दुकान के अंदर चले जाते हैं। और रात के टाइम दिखता है कि वो सभी बहस कर रहे होते हैं कि उन्हें कौन सी जगह जाना चाहिए, पर तभी वहां पर गैल आ जाती है और बोलती है कि हमें पास की ही जगह पर जाना चाहिए किसी। तो टैंडी उसे बोलता है कि हम सब फैमिली है, पर गैल उसे कहती है कि हम कोई फैमिली नहीं है, वो तो बस हम दुनिया के गिने चुने बचे हुए लोग हैं, इसीलिए हम साथ में हैं। और वो ये कहकर वहां से बाहर चली जाती है और टोड उसे समझाने की कोशिश करता है, पर मेलिसा उसे बुलाती है और वहां सामने देखने को बोलती है। तभी टोड सभी को बाहर बुलाता है और वो सीन देखने को कहता है जो कि उसने भी देखा होता है, जिसे देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं और उस रोशनी की तरफ बढ़ने लगते हैं। और थोड़ी दूर चलने के बाद वो एक बड़ी सी बिल्डिंग के पास पहुंचते हैं। और दोस्तों यहीं पर जो है हमारा एपिसोड थर्ड और फोर्थ एंड हो जाता है। I hope दोस्तों आपको अच्छा लग रहे होंगे एपिसोड। सो दोस्तों आप मुझे comment करके ज़रूर बताना मेरा explanation आपको कैसा लग रहा है। और अगर आपको टाइम टू टाइम इस सीरीज़ का अपडेट चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। So guys thanks for watching, see you.